पेट की चरवी कम करने है और जल्दी कम करने है तो एक्सेस नमबर वन नोट कीजेगा और बड़े गौर से नोट कीजेगा आज कमाल एक्सेस बतारों जो कि पेट की चरवी बहुत जल्दी कम करती है हर एक्सेस के बाद हम प्लैंक जुरूर लगाएंगे करनी कैसे एक्सेस न करना हैं कितिर के दिये एंगे ऐब दूसरी क्क्साइज के बाद यह एक्सिमम प्रॉच्छर देगी योगी पहली एक्साइज टीन टीन सैट के साथ उसके पाप प्लैंग लगाया एक्सेज नमबर टू नोड कीजिए एक्सेज नमबर टू में तीन सेंट हम लगाएंगे स्प्रॉल के 50-50-50 के उसके फॉरन बाद हम लगाएंगे अब ब्लाइंगे इस तरीके से कितने लगाने नीचे जाएंगे बैक्स आप करेंगे वापस अपनी पूशिन पर आगे सब्सक्राइब थिर से आपने 50 अगर आपको पांच सब्सक्राइब लगता है तो फिर मैक्सिमम दस सब्सक्राइब लगा लिए तस सब्सक्राइब तीसरा सेट भी आपने 50 वापिटेशन का लगाना है मतलब कि अब यह 49 और 50 50 हो जाएंगे फॉरन आपने आना और प्लैंक लगाना है कितने 30 सेटिंड के लिए 30 सेटिंड का प्लैंक हो गया तीसरी एकसेज आपने जाकरने ही होगी दो एकसाइज तीन-तीन सेट के साथ एक-एक प्लैंक के साथ एकसे नमर थ्री नोड की जिगा यहीं पर खड़े तांगे खोलनी है बच्बन में जो एकसाइज करते एकसाइज थारा और और भॉद सेट-प्लैंक के लिए होगे यह विए एकसेजेगा अपकी films लेकिन जितनी ज्यादा स्लो करेंगे उतना ज्यादा मैक्सिमम प्रेशर पड़ेगा आपकी बैली पे और बैली आपकी फ्लाट होगी किस तरीके से 20 रेपुटेशन लगाने आपने बिल्कु स्लो वापसा के पैर जमीन पर नहीं लगेगा मतलब कि आपने 20 लगा लिए मेरा अब इसमें रेस्ट नहीं लेना आपने कुए जल्दी अंदर करनी है तो रेस्ट नहीं होना चाहिए फिर से आपने लेक्रिजिंग करनी है बिल्कु स्लो टॉंटी रेपुटेशन लगाने है जब टॉंटी लगा लेंगे ना आखरी टॉंटी नाइंटी और टॉंटी यान प्रसे आपने प्लांक लगाना कितने टॉंटी सेगड के लिए प्लांक लगाना इसमें बड़ी थकापट होगी आपको लेकिन हिम्मत करनी पड़ेगी टॉंटी सेटिंग को गया और तीसरी बार भी बीच में रेस्ट नहीं लेना आपने फिफ्टीन लाग रेजिंग करनी है 15 लगाने बिलकुष लोगा रहा हूं थुल लमने टॉंटी हो करने कितने है और तक करने साथ ब्लैंक के साथ आपने जमीन से नहीं हूटा क्या करना है अपर बोडी इस तरीके से होल्ड किजेगा और तंगे सेंटी डिकनी एंगे से वान इसके 10 रपोटेशन लगाने बाइसेकल के जब 10 रपोटेशन हो जाएंगे फॉरण बद आपने 10 सेकंड के लिए प्लेंक लगान है 10 सेकंड का प्लैंक हो गया अगर थक नहीं गए तो फिर आपने कॉंटीनियू रखना है लाइक टेन दफा टेन लगाने लाइक वान टू त्री जादा तेजने लिगाना नॉमल स्पीड फॉर फाइफ टेन हो गए और टेन सेकिन के लिए मैं लगांगा प्लैंग सेम इसी तरह आपने तीसरी बार भी टे 10 सेकिन के लिए प्लैंग करना है योगी आपकी पांच एक्सराइज इस तीन तीन सेट के साथ प्लैंग के साथ इतिरी लेटर रहना के देखें अब आपने अपर बोडी से मुझी रहोंड करने है टांके 70 डिग्रेंगा था लाइक इन और वान टू त्री एनिके 10 लगा लि 2, 3, 4, 10 हो गए फिर से आपने 10 सेकिन के लिए प्लैंग लगाना है और तीसरी पार भी आपने बाइसेकल 10 करने है यह बहुत ज्यादा है जब लगाएंगे पता लाग जाएगा और फिर फॉरंड 10 सेकिन के लिए आपने प्लैंग लगाना है यहोगी 6 एक्साइज इस तीन- यह त्रीके से अब यह कमर को स्पोड करेगी लेकिन प्रेशर पूरा पूरा देगी इस तरीके से लाइक आप अपने हाफ के देखें क्रंचीज लगाने है तांगों को बेंड की जाएगा और उठना हाथ को आगे लेकर जाएगा मैक्सिमम प्रेश्य पड़ेगा आपकी ब लगा लिए फॉरण बाद मैंने प्लैंक लगाना है कितने 10 सेगंड के लिए 10 सेगंड का प्लैंक हो गया फिर से आपने दुबारा वही चीज करनी है कितने 20 रेपोडिशन करने वान अगर 20 नहों तो 10 कर लिजी का कूकर स्टर्टिंग में लोगों को प्रॉब्लम होती है में आपको बताना आस्ता आस्ता जब स्ट्रेंड डवालप हो जाएगी तो आप 20 तो गया 80 लगा रहे होंगे 20 होगे उसके बाद फॉरण आपने प्लैक लगाना है 20 सेंग के लिए योगी साथ एकसराइजिस तीसरे सेट भी आपने सेम इसी तरह करना है 20 रेपोडिशन और 20 से लिए प्लैक लगाना है योगी साथ एकसराइज इस तीन सेट के साथ एकसराइज नूमर एड नौट की जएगा आखरी एकसराइज आपने लगानी रश्चिन ट्विस्ट आखरी एकसराइज है और कोशिच कीजिएगा कि जाते वे राइड पर रजमीन को टच करना है क्यो लिए प्लैंक लगाना है थरी सेंट का प्लैंक हो गया दूसरा सेट भी आपने फॉरन इसमें टाइम बेस नहीं करना लाइक वान चुट्री फोर फाइफ सिक्स थरी वाप पर टूटेशन हो गये ट्विस्टी सेकंड के लिए आपने प्लैंक लगाना है तोंडी सेकंड का एक्सराइस के बाद आपके पेट पे बजीद एक्सराइस लेके आता रहोंगा फुल बोडी फाट लॉस बैली फाट, साइट फाट, हिप्स फाट, लेक्स फाट, आमस फाट, चस फाट नहीं बगास राब देखरे हैं फिटनेस पर एवर्यों अप तक भी इतना है लाफिस प्यक्सराइस